जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मई माह के लकी और अनलकी डेज़ के बारे में। मई का महीना शुरू होने वाला है और मई के महीने में कुंभ राशि के लोगों के लिए इस माह की शुभ तारीखें और अशुभ तारीखें कौन कौन सी होंगी। देखिए, जो इस जब चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं होती है, ग्रह नक्षत्र किसी ऐसी राशि में स्थित होते हैं जहाँ पहले से पाप कतरी ग्रह हो, तो वो दिन आपका काफ़ी नुकसान वाला या मानसिक चिंताएँ देने वाला, स्वास्थ्य बिगाड़ने वाला साबित होता है। तो ऐसे जो अशुभ दिन होते हैं, इन दिनों में आपको थोड़ी सावधानी रखनी चाहिए और उपाय भी ज़रूर करने चाहिए। साथ ही जो अच्छे दिन होते हैं उनमें आपका काम भी अच्छा होता है और आपकी मानसिक स्थिति, शारीरिक स्थिति और आपके कार्यक्षेत्र में भी स्थिति अच्छी रहती है। तो इस वीडियो में हम आपको दोनों ही डेट्स के बारे में बताएंगे कि कौन-कौन से दिन आपके लिए सबसे अधिक सफलतादायक, सबसे अधिक विशेष होने वाले हैं और कौन से दिन में आपको सावधानी ज़रूर रखनी है और उपाय भी करने हैं। तो सबसे पहले तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, मई माह की हम बात कर रहे हैं और देखिए, कुंभ राशि वाले लोगों के लिए मई माह में एक बहुत ही बड़ा एक परिवर्तन भी होने वाला है ग्रह नक्षत्रों में, क्योंकि उनकी राशि का स्वामी कुंभ के स्वामी ग्रह शनि वक्री होने जा रहे हैं, जो कि इस महीने में कई तारीखें ऐसी होंगी जिनमें आपको विशेष सावधानी रखनी होगी। तो चलिए सबसे पहले हम आपके लिए उन डेट्स के बारे में ही बताते हैं जिन डेट्स में आपको सावधानी रखनी होगी। तो दोस्तों, जब भी चंद्रमा छः, आठ और बारहवें भाव में बारहवें भाव में होता है तो वो आपके लिए स्थितियों को अच्छी नहीं बनाता है। तो इनमें सबसे पहली जो डेट है वो है चार और पाँच मई। इस दिन चंद्रमा की स्थिति कन्या राशि में होगी। ये दिन आपके लिए शारीरिक तौर पर भी अच्छा नहीं होगा और मानसिक तौर पर भी परेशानी देने वाला होगा। इन दिनों में आपको घर परिवार पर धैर्य से काम लेना होगा, गुस्से से आपको बचना होगा, क्रोध की अधिकता रह सकती है। दूसरी हम डेट्स की बात करें तो दूसरी हैं बारह, तेरह और चौदह मई का दिन। इन दिनों में चंद्रमा मकर राशि में होंगे, आपके बारहवें भाव में होंगे, तो यहाँ वाद विवाद की स्थितियाँ बन सकती हैं, घर परिवार का माहौल बिगड़ सकता है, तो आपको सावधानी रखनी होगी, वाणी पर संयम रखना होगा। और देखिए, इसके बाद की बात करें तो सत्ताईस और अट्ठाईस मई का दिन ये आपके लिए स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां लेकर आ सकता है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा इन दिनों में, क्योंकि चंद्रमा कर्क राशि में होंगे, तो मानसिक तौर पर भी आपको सावधानी रखनी होगी और ख़ासतौर से स्वास्थ्य का ज़रूर आपको ध्यान रखना होगा। अब हम आपके लिए लकी डेज़ की बात करते हैं, कौन-कौन से दिन आपके लिए लकी रहने वाले हैं। तो वो हैं पाँच अप्रैल का दिन, इस दिन भौम प्रदोष व्रत भी है जो आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन साबित होगा। आप काफ़ी सुखी खुद को महसूस करेंगे। इसके बाद सात अप्रैल, सात मई का दिन है जो पूर्णिमा का दिन है। बीस मई, छब्बीस मई ये मंगलवार का दिन है और विनायक चतुर्थी का ये दिन है। भगवान गणेश की आराधना आप इस दिन ज़रूर करें। इसके बाद बाईस मई का दिन है, इस दिन अमावस्या तिथि है और अट्ठाईस मई का दिन है। अट्ठाईस मई का दिन गुरु पुष्य अमृत योग इस दिन बन रहा है जो कि बहुत ही शुभ है। तो इस दिन आपको ज़रूर कुछ उपाय करने चाहिए। और साथ ही देखिए जो दस मई का दिन है ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। इस दिन संकटी व्रत है तो ये आपके लिए गणेश पूजा के लिए बहुत अच्छा होगा। तो ये कुछ ऐसे दिन हैं जो आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाले हैं। आपके लिए मानसिक तौर पर भी बहुत ही खुशियाँ देने वाले रहेंगे। घर परिवार का माहौल भी आपके लिए अच्छा रहने वाला है। बाकी जो दिनों की हमने बात नहीं की है वो आपके लिए सामान्य बीतने वाले हैं। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।